Welcome to divine baby soul. कई बार घर के बुजुर्ग लोग गर्भवती माता को सलाह देते हैं कि उसको kesar का उपयोग करना चाहिए। कई बार ऐसा भी कहते हैं कि kesar खाने से बच्चे का रंग गोरा होता है, तो कई लोग ऐसे भी मानते हैं कि kesar का सेवन गर्भावस्था के दौरान करने से kesar गर्म होता है, इसीलिए मिसकरेज हो सकता है। उसके साथ ही अगर ज़्यादा kesar खाया जाए तो बच्चे को भी नुकसानकारक साबित हो सकता है। इन सभी बातों के वमलों से गर्भवती माता हमेशा कंफ्यूज रहती है कि उसको kesar खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, खाना चाहिए तो कितनी मात्रा में खाना चाहिए, कब खाना चाहिए, pregnancy में कौन से महीने से खाना चाहिए। इन सभी टॉपिक पर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। kesar, जिसको हम saffron बोलते हैं, एक वो पॉपुलर हर्ब है। ओरिजिनल kesar की कीमत बहुत ज़्यादा होती है और kesar किंग ऑफ स्पाइसेस भी माना जाता है। असली kesar की परख उसके डार्क यानी कि गाढ़े रंग से होती है। कई लोग kesar का उपयोग रसोई में फ्लेवर लाने के लिए करते हैं, तो कई लोग स्वाद बढ़ाने के लिए भी kesar का उपयोग करते हैं। यहाँ पे सवाल ये होता है कि क्या गर्भावस्था के दौरान kesar का उपयोग करना सुरक्षित है? जी हाँ, pregnancy के दौरान kesar का उपयोग ज़रूर से कर सकते हैं और kesar एक सुरक्षित हर्ब है, परंतु उसका उपयोग योग्य मात्रा में करना चाहिए। अगर उसका यूज़ योग्य मात्रा में करा जाए तो kesar गर्भवती माता और शिशु के लिए आशीर्वाद रूप साबित हो सकता है। परंतु अगर kesar का उपयोग ना समझी से और अयोग्य रूप से किया जाए तो गर्भवती के लिए वो श्राप रूप भी साबित हो सकता है। कई बार अगर kesar का यूज़ अयोग्य रूप से और अंडरस्टैंडिंग के बिना किया जाए तो कई बार वो मिसकरेज भी होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि kesar का विवेकपूर्ण उपयोग गर्भावस्था के दौरान कैसे करें। kesar का उपयोग आप सुबह के टाइम पे कर सकते हैं और रात को सोते समय भी कर सकते हैं।
सोते समय दूध के साथ पी के भी कर सकते हैं। kesar की प्रकृति गर्म होती है, ऐसा माना जाता है, इसीलिए kesar का उपयोग दूध के साथ लेना ज़्यादा हितावह है। kesar की मात्रा कितने प्रमाण में होनी चाहिए वो देखें तो रोज़ दो या तीन रेशे kesar के उपयोग में लेने चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। कहीं गर्भवती माता को प्रश्न होता है कि उसको कौन से महीने से kesar का उपयोग करना चाहिए। kesar का उपयोग गर्भावस्था के पहले तीन महीने में यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। kesar का उपयोग सेकेंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर में आप कर सकते हैं। एक बात हर एक गर्भवती माता अवश्य याद रखे, जिस माता के शरीर में गर्मी का प्रमाण ज़्यादा होता है और जिन माताओं को बारंबार मिसकरेज हो जाता है, ऐसी माता को kesar का उपयोग नहीं वत करना चाहिए और करे तो विवेकपूर्ण करना चाहिए। kesar की प्रकृति गर्म और उष्ण होती है, ये बात न्यूट्रिशन साइंस मानता नहीं है और स्वीकार भी नहीं करता है। इसीलिए kesar का उपयोग योग्य मात्रा में किया जाए तो kesar के बहुत सारे फायदे हैं। माना जाता है कि pregnancy के दौरान अगर kesar खाया जाए तो बच्चा गोरा होता है। ये बात एकदम व्यर्थ और साबिती के बिना की है, जिसका कोई तथ्य ही नहीं है। बच्चे का रंग तो जेनेटिक और माता-पिता के रंग पर से डिसाइड हो जाता है, इसीलिए kesar पीने से बच्चा गोरा होता है वो एकदम myth है। गर्भावस्था के दौरान योग्य मात्रा में kesar लेने से वो वरदान रूप साबित होता है। उसके कई सारे फायदे हैं, जैसे कि कई महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान मूड स्विंग की समस्या सताती है तो kesar खाने से मूड स्विंग की समस्या में बहुत सारी राहत मिलती है। जब शिशु का विकास गर्भ में होता है तो शरीर में खिंचाव, दुखावा जैसी समस्याएं होनी स्वाभाविक है। kesar खाने से इन सभी समस्याओं में से राहत मिलती है। कई बार कई महिलाओं को सेकेंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर के दौरान जी घबराना, उल्टी होना, कहीं ठीक से अच्छा नहीं लगना, सिर दर्द होना जैसी समस्या होती रहती है। तो इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए kesar बहुत ही मदद रूप साबित होता है। kesar ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। kesar में पोटेशियम और एंटीऑक्सीडेंट के जैसे गुण होते हैं।
जो माता के शरीर में कोलेस्ट्रॉल लेवल को संतुलित रखता है और हृदय संबंधी समस्याओं के खतरों को भी कम करता है, जिससे बच्चे में एनीमिया जैसी गंभीर बीमारी की समस्या नहीं होती है। कई बार गर्भवती माता को नींद नहीं आने की समस्या भी रहती है। ऐसी माता जो रात में सोते समय kesar वाला दूध पीती है तो उसको रात में पूर्ति नींद आती है। kesar खाने से त्वचा में निखार आता है, गर्भवती माता ज़्यादा सुंदर लगने लगती है। kesar खाने से माता की रोग प्रतिकारक शक्ति भी बढ़ती है, इसीलिए शरीर में कोई भी तरह का इन्फेक्शन लगने के चांस नहीं वध हो जाते हैं। तो ये थे kesar खाने के फ़ायदे। अब हम देखेंगे कि kesar खाते समय कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए और ज़्यादा उपयोग करने से कौन से गैरफायदे होते हैं। अगर ज़्यादा kesar का उपयोग किया जाए और जो गर्भवती माता को kesar माफक नहीं आता है, ऐसी माता का शरीर का तापमान बढ़ जाता है, तो उसको kesar का उपयोग कम कर देना चाहिए और नहीं करना चाहिए। kesar का उपयोग शुरुआत के तीन महीने में करने से गर्भपात होने की शक्यता भी बढ़ जाती है। इसीलिए शुरुआत के तीन महीने में यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में kesar का उपयोग नहीं करना चाहिए। दूसरे और तीसरे ट्राइमेस्टर में आप kesar का उपयोग कर सकते हैं। अगर अगर दूसरे और तीसरे ट्राइमेस्टर में भी kesar का उपयोग अगर अयोग्य रूप से किया जाता है तो माता के शरीर में संवेदनशीलता बढ़ जाती है, जिसके कारण घबराहट होना, बेचैनी होना, सिर दर्द होना, मुंह का सूख जाना जैसी समस्याएं बढ़ जाती है। कई बार kesar का उपयोग ज़्यादा करने से उल्टी भी हो सकती है। कई बार होंठ और नाक में से लोई भी निकलने लगता है, शरीर सुन्न हो जाता है, चक्कर आते हैं, शरीर पीला पड़ जाता है, पेशाब में से ब्लड भी आता है। ऐसी कई सारी गंभीर समस्या हो सकती है। अगर आपको ऐसी गंभीर समस्या दिखाई दे तो डॉक्टर का संपर्क अवश्य करें और kesar का उपयोग तुरंत ही बंद कर दे। kesar कौन सी ऋतु में खाना चाहिए, इसके जवाब में मैं इतना ही कहूँगी, kesar अगर सर्दी के ऋतु में खाया जाए तो बहुत ही फ़ायदाकारक है। गर्मी में उसका उपयोग कम करना चाहिए और उसका उपयोग विवेकपूर्ण किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। इन शॉर्ट, kesar का अगर विवेकपूर्ण उपयोग होता है तो वो बहुत ही फ़ायदाकारक है। आशा रखती हूँ कि ये जानकारी आपको और आपके सहयोगियों को बहुत ही फ़ायदाकारक होगी। ऐसी ही अन्य जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।